एरक्राफ्ट केरियर पर प्लेन उड़ने से पहले ब्लास्ट डिफलेक्टर क्यों लगाय जाते हैं? एक एरक्राफ्ट के एक्जॉस से निकलने वाली गैसिस का तापमान लगबग 1300 डिग्री सेल्सेस तक पहुँच जाता है जिसकी रफ्तार 120 मील प्रती घंटा और इसका प्रभाव 60 मीटर के दायरे तक पहुच जाता है इतनी तेज रफ्तार से फैलती हुई गर्मी किसी को भी जुलसा सकती है तो उससे बचने के लिए जेट ब्लास्टर डिफलेक्टर को लगाया गया एक एरक्राफ्ट के पीछे कितने जेट ब्लास्टर डिफलेक्टर लगाया जाते हैं लगबग साथ और क्या एरक्राफ्ट केरियर की हवाई पट्टी और ये सेम मट्रियल से बने होते हैं नहीं ऐसा नहीं है Jet Blaster Deflector को Ceramic Tile से बनाया जाता है और ये वही Tile है जो Space Shuttle पर लगाई जाती है ताकि Atmosphere में Re-Entry के समय Space Shuttle को जलने से बचाया जा सके पूरी वीडियो के लिंक है पिन कमेंट्स में